आपके द्वारा विमोचन के लिए समर्पित।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को अयोध्या में राम मंदिर पर स्मारक डाक टिकट जारी किया। साथ ही उन्होंने दुनिया भर में भगवान राम पर जारी टिकटों की एक किताब लॉन्च की।
ये टिकट सिर्फ कागज का टुकड़ा नहीं है। ये टिकट सिर्फ कोई आर्ट वर्क नहीं है। ये इतिहास की किताबों, कलाकृतियों के रूपों और ऐतिहासिक स्थलों का सबसे छोटा रूप भी होते हैं। हम ये भी कह सकते हैं कि एक प्रकार से बड़े-बड़े ग्रंथ का, बड़ी-बड़ी सोच का एक मिनिएचर फॉर्म होता है।
तत्व हैं उनका जल, पावक, गगन, जल के रूप में है नदी जो अयोध्या की है और उसके साथ साथ अग्नि के रूप में, सूर्य के रूप में और पानी के रूप में
अधिकारियों ने बताया कि तस्वीर के डिजाइन में राम मंदिर, चौपाई, मंगल भवन अमंगल हारी, सूर्य और सरयू नदी के अलावा मंदिर के भीतर और उसके आसपास की मूर्तियाँ शामिल हैं। इस दौरान छह डाक टिकट जारी किए गए हैं। राम मंदिर, भगवान गणेश, भगवान हनुमान, जटायु, केवटराज और मां शबरी।
जो पूरे वातावरण को में सब मालिक पंचतत्व के
यानी पूरे पंचतत्व है। जो ये स्मारक डाक टिकट जारी किए गए हैं, उनसे हमारी युवा पीढ़ी को भी बहुत कुछ जानने, सीखने को मिलेगा। मैं अभी देख रहा था कि इन टिकटों में राम मंदिर का भव्य चित्र है, कलात्मक अभिव्यक्ति के जरिए राम भक्ति की भावना है और मंगल भवन अमंगल हारी इस लोकप्रिय चौपाई के माध्यम से राष्ट्र के मंगल की कामना है। इनमें सूर्यवंशी राम के प्रतीक सूर्य की छवि है, जो देश में नए प्रकाश का संदेश भी देता है। इनमें पुण्य नदी सरयू का चित्र भी है, जो राम के आशीर्वाद से देश को सदैव गतिमान रहने का संकेत करती है। मंदिर के आंतरिक वास्तु के सौंदर्य को बड़ी बारीकी से इन डाक टिकटों पर प्रिंट किया गया है।
मुद्रण में अयोध्या से लाई गई मिट्टी का सम्मिश्रण है, सरयू के जल का है और चंदन जो एक जो सुगंध है वो भी इसमें की गई है तरीके से।
स्टैंप बुक भगवान राम के अंतर्राष्ट्रीय महत्व को बताने की कोशिश है। 48 पन्नों की किताब में America, New Zealand, Singapore, Canada, Cambodia और संयुक्त राष्ट्र संघ के अलावा 20 से ज्यादा देशों के जारी किए गए टिकटों को शामिल किया गया है।
मुझे बताया गया है कि एक प्रकार से पंच तत्व की हमारी जो फिलॉसफी है, इसका एक मिनिएचर रूप प्रभु राम के माध्यम से दर्शाया गया है। America, Australia, Cambodia, Canada, check Republic, Fiji, Indonesia, Sri Lanka, New Zealand, Thailand, Guyana, Singapore, ऐसे कितने ही देशों ने भगवान राम के जीवन प्रसंगों पर बहुत सम्मान के साथ, आत्मीयता के साथ पोस्टल स्टैंप जारी किए हैं।
संयुक्त राष्ट्र के अलावा
टिकट में सोने की पत्ती पर सूर्य की किरणें और चौपाई दिखाई गई है।
रामायण पे आधारित उनके डाक टिकट संग्रहण उनका
आकाश, वायु, अग्नि, पृथ्वी और जल के पंच तत्वों को अलग अलग डिजाइन में दिखाया गया है।
अनावरण।
माना जाता है कि हर तरह का जीवन पंच तत्व से बना है।